हेलो एवरीवन, मैं हूं Kavita Patel और आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। Thank you so much हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब एंड विजिट देने के लिए। सो, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज मैं बहुत ही Simple एंड सोबर सा ब्यूटीफुल सा लुक दिखाने वाली हूं, जिसमें आई मेकअप जो है वो सॉफ्ट एंड सोबर रहेगा, लेकिन लिपस्टिक बड़ी प्यारी और बहुत ही ब्यूटीफुल सी लिपस्टिक हम अप्लाई करने वाले हैं। सबसे पहले मैं आपको दिखा रही हूँ कि लेंसेज कैसे वेयर किए जाते हैं। ये है वन टाइम यूज़ लेंसेज, मतलब यूज़ एंड थ्रो लेंसेज मैंने यूज़ किए, जो है आईफिक्स के टर्किश शेड मैंने यूज़ किया है। उसके बाद मैं जो प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ वो है टोनर। टोनर यूज़ करना बहुत ज़रूरी है, आपके स्किन के पीएच बैलेंस को ये मेंटेन रखता है, इलास्टिसिटी भी अच्छी रखता है, स्किन को इवन टोन करता है। और मेकअप से पहले स्किन टोनर अप्लाई करना ज़रूरी है। मैंने जो यूज़ किया है वो है सेटाफिल का स्किन टोनर। उसके बाद मेकअप से पहले एक और एक स्टेप ज़रूरी होती है, जो कॉमन स्टेप होती है हर एक स्किन के लिए, ये बहुत ज़रूरी होता है और ये आपको करना ही चाहिए, चाहे कोई भी स्किन आपका कोई भी स्किन टाइप हो, आपको अप्लाई करना ही चाहिए। और ये है वाटर बेस्ड मॉइस्चराइज़र। आप कोई भी ब्रांड का वाटर बेस्ड मॉइस्चराइज़र ले सकते हो। फिलहाल मैं जो यूज़ कर रही हूँ वो है पीएसी का वाटर बेस्ड मॉइस्चराइज़र। ऐसे मैं डीपली आपको बहुत ही अच्छे से लाइव आके भी मेकअप सिखाती हूँ। अगर आपको हमारा मेकअप लाइव देखना है तो आप हमारी Instagram id को फॉलो कर सकते हो। हमारी Instagram id है Kavita Patel Makeover. जाइए जल्दी से फॉलो करके वापस आ जाइए और ये वीडियो को अच्छे से वापस रिपीट करके देखिए। उसके बाद मैं जो प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ वो है एम्ब्रोलिस का मॉइस्चराइज़र। और ये जो मॉइस्चराइज़र है ये क्रीमी मॉइस्चराइज़र होता है। ये भी हर एक स्किन पे कॉमन स्टेप होता है, ये भी आपको हर किसी स्किन पे अप्लाई करना ज़रूरी है, जिससे कि आपकी स्किन जो है वो मेकअप के लिए बहुत ही अच्छे से रेडी हो जाए और आपका जो भी मेकअप आप यूज़ करने वाले हो बिल्कुल भी क्रैकी के क्रैक ना आए उसमें, या फिर बिल्कुल भी पैची ना हो आपका मेकअप। थोड़ा बहुत अगर मेरी ज़बान जो है वो लड़खड़ा जाती है तो प्लीज़ आप समझ लीजिएगा, ज़बान है भाई, मैं एक ही बार में रिकॉर्ड कर रही हूँ तो हो जाता है कभी कभी, ठीक है। उसके बाद मैं जो प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ वो है डायर का फाउंडेशन एंड जो स्टिक मैंने यूज़ की वो है फॉर एवर फिफ्टी टू की, सॉरी मेकअप फॉर एवर की स्टिक मैं यूज़ कर रही हूँ। एंड जो ब्रश मैं यूज़ कर रही हूँ आप देख सकते हो काबुकी ब्रश है, ये है पैक का काबुकी ब्रश, जीरो जीरो फाइव नंबर का ये ब्रश है। और पहले मैं नेक पे मेकअप कर ले रही हूँ, उसके बाद हम आ, हमारे फेस पे जाएंगे। नेक को मैं पूरी तरीके से अच्छे से कवर कर लिया है मैंने, आप देख सकते हो। उसके बाद अगर हम बात करें तो मैं यूज़ अभी कर रही हूँ स्ट्रॉब क्रीम फ्रॉम मैक। ये एज अ प्राइमर भी आप यूज़ कर सकते हो। और अगर आप चाहते हो कोई फाउंडेशन ऐसा है जो बहुत ठीक है और आप उसको रेडिएंट बनाना चाहते हो तो फाउंडेशन में भी मिक्स करके आप फाउंडेशन को रेडिएंट बना सकते हो, जो खुद आप घर पे बैठे बैठे आप खुद ही कर सकते हो। अगर आपके पास ऐसा कोई गलती से फाउंडेशन आ गया है जो बहुत ज़्यादा मैट फिनिशिंग देता है और आप उसको रेडिएंट बनाना चाहते हो तो स्ट्रॉब क्रीम आप उसमें मिक्स करके उसको रेडिएंट बना सकते हो। आप देख सकते हो बहुत ही ब्यूटीफुल सी शाइन मेरे स्किन पे अभी आपको दिखाई दे रही होगी। उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप मैं करने वाली हूँ वो है फॉर एवर फिफ्टी टू की concealer and corrector palette. So जो मैं पैलेट अभी यूज़ कर रही हूँ उससे मैं करने वाली हूँ अपने हाइपर पिगमेंटेशन को कवर। आप देख सकते हो जहाँ जहाँ मेरे को हाइपर पिगमेंटेशन है वहाँ पे मैं कवर कर रही हूँ। हल्का सा ऑरेंज टिंट भी इसमें मैंने ऐड किया है और मेरे स्किन टोन से टू शेड डार्कर लेके मैं जहाँ जहाँ मुझे ज़रूरी है वहाँ पे मैं कवर कर रही हूँ। कोई भी फ्लैट ब्रश की हेल्प से आप कवर कर सकते हो। उसके बाद मैं मैंने यूज़ किया है अर्बन डीके का क्विक फिक्स स्प्रे जो हमारे मेकअप को सेट करने में हेल्प करता है और हमारे प्रोडक्ट के इन बिटवीन वो ग्रिप भी बना के रखता है। सो ये स्प्रे अगर आपके पास नहीं हो तो आप अपनी वैनिटी में ज़रूर ऐड करें। उसके बाद में जो ब्लेंडर यूज़ कर रही हूँ वो है ब्यूटीलिशियस का डैम ब्यूटी ब्लेंडर में यूज़ कर रही हूँ। Then उसके बाद हम आए हैं हमारे फाउंडेशन के स्टेप पे मतलब बेस करने के लिए हम लोग आए और बेस जो है वो हम कर रहे हैं। सेम वही जो हमने नेक पे यूज़ किया था वही सेम प्रोडक्ट मैंने लिया है। आप देख सकते हो मैंने अपने स्किन टोन से सेम शेड लिया है, सिर्फ हल्का सा आपको आ, शायद हल्का सा आपको फेयर दिखेगा, उससे ज़्यादा फेयर नहीं है। और आप देख सकते हो कि मैंने जो आ, उसका टोन है वो येलो टोन सिलेक्ट किया है because मेरा जो अंडर टोन है वो येलो टोन है, ठीक है। सो हर किसी का जो अंडर टोन होता है वो अलग अलग होता है। आप चाहते हो कि आप इस फील्ड में आगे बढ़ना चाहते हो, इस फील्ड में आप अपना करियर बनाना चाहते हो, आप सीख के आप आगे बढ़ना चाहते हो तो आप हमारे ऑनलाइन और ऑफलाइन क्लास भी ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप डिस्क्रिप्शन में देखो तो वहाँ पे हमारे नंबर्स भी आप हमें कांटेक्ट कर सकते हो। आप ऑफलाइन सीखना चाहो तो ऑफलाइन आ जाइए सीखने, ऑनलाइन सीखना चाहो तो ऑनलाइन सीख लीजिए। नेक्स्ट जो स्टेप है हमारी वो है क्रीम कॉन्टोर, और कॉन्टोर करने के लिए मैं जो प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ वो है फॉरएवर फिफ्टी टू की कंसीलर करेक्टर पैलेट। एंड जो ब्रश मैं यूज़ कर रही हूँ कॉन्टोर के लिए वो है मिशेली पल्मा थ्री डबल वन नंबर का ब्रश। और मेरे फेस, मेरे जो फीचर्स है मेरे फेस के हिसाब से मुझे जहाँ जहाँ ज़रूरी है वहाँ पे मैं कट दे रही हूँ। ध्यान रखिएगा हर किसी किसी के फीचर्स के हिसाब से उसको कवर करना होता है, ज़रूरी नहीं है कि सबको आप सेम ही कॉन्टोर करें और सेम ही हाईलाइट करें, ऐसा नहीं होता है। But yes, highlight and contour करने से हमारे फीचर्स जो है वो बहुत अच्छे से हाईलाइट होते हैं, इसलिए ज़रूरी है कि आपको कॉन्टोर एंड हाईलाइट ज़रूर करना चाहिए ताकि फ्लैट लुक ना दिखे, हमारे जो फीचर्स है वो शार्प दिखे एंड बहुत ही ब्यूटीफुल दिखे। उसके बाद हम लोग जो नेक्स्ट स्टेप करने वाले हैं वो है हाईलाइटिंग। और हाईलाइटिंग के लिए मैं बहुत ज़्यादा एरिया कवर नहीं करने वाली हूँ। और आप देख सकते हो मैंने एक्स्ट्रा ज़्यादा बहुत फेयर कलर नहीं लिया है, मैंने बहुत ज़्यादा फेयर शेड नहीं सिलेक्ट किया है, बहुत ही हल्का सा लाइट शेड मैंने लिया है, वो है नार्स का जिंजर शेड में क्रीमी, ये है नार्स का soft matte concealer, soft matte concealer जो है जिंजर शेड। एंड उसके बाद की जो एक स्टेप है बहुत ज़रूरी है, काफ़ी लोगों को ये पता नहीं होगा बट मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जैसे आप हाईलाइटिंग कर लो, वापस आपने जो कॉन्टूर किया है उसको हाईलाइट करना ज़रूरी है। उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप हम यूज़ कर रहे हैं वो है पाउडर, ट्रांसलूसेंट पाउडर का मैं यूज़ कर रही हूँ। और जो ट्रांसलूसेंट पाउडर मैं यूज़ कर रही हूँ वो है आवर ग्लास का ट्रांसलूसेंट पाउडर। एंड उसको अप्लाई करने के लिए मैं हेल्प ले रही हूँ ब्यूटी ब्लेंडर की। जो ब्यूटी ब्लेंडर मैं यूज़ कर रही हूँ वो डैम ब्यूटी ब्लेंडर ही है। उसके बाद हम आएंगे वापस से कॉन्टोर पे, बट ये जो कॉन्टोर है ये पाउडर कॉन्टोर है और इससे पहले हमने जो पाउडर जो कॉन्टोर यूज़ किया था वो था क्रीमी कॉन्टोर। दोनों भी करना ज़रूरी है, बट अगर आप मुझे पूछो कि दोनों में से कोई एक ही लेना हो तो हम कौन सा ले सकते हैं, तो मैं आपको बताऊंगी कि आप पाउडर कॉन्टोर सिलेक्ट कीजिए। बट अगर आप दोनों ले सकते तो दोनों ज़रूर लीजिएगा ताकि आपको बहुत ही अच्छा थ्री डी लुक, जो थ्री डी इफेक्ट है वो आपके फेस में, आपके मेकअप में दिखे। उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप है वो है मैक का मिनरलाइजिंग पाउडर, जो आपको बहुत ही ब्यूटीफुल सी फिनिशिंग देता है।
ये अगर आप यूज़ करते हो तो आपका बेस जो है वो बहुत अच्छे से सेट हो जाता है। सेकंड थिंग कि आपको एयर ब्रश जैसी फिनिशिंग आपको ये प्रोडक्ट से मिलती है। जो ब्रश मैं यूज़ कर रही हूँ, पहला जो छोटा ब्रश था वो है लंडन प्राइड का थ्री टू सिक्स नंबर का ब्रश और अभी जो ब्रश मैं यूज़ कर रही हूँ ये है मिशाली पाल्मा का थ्री वन सेवन नंबर का ब्रश। आपको अगर ऐसा और भी वीडियोस देखना है पूरे नॉलेज के साथ में तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप मैं यूज़ करने वाली हूँ वो है आईब्रो डिफाइनिंग। ब्रो डिफाइनिंग करना बहुत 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 ज़रूरी है। साइंटिफिकली प्रूफ हो चुका है कि थर्टी के बाद जो महिला अपनी आईब्रोज को डिफाइन करती है वो अपनी एज से दो से तीन या पाँच साल तक छोटी लग सकती है। अगर आपको यकीन नहीं होता है तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। एक साइड में आप आईब्रो डिफाइनिंग कर लीजिए और दूसरी साइड में रहने दीजिए और फिर मिरर के सामने जाके खड़ी रहिए। आपको जिस साइड में अपने ब्रोज को डिफाइन किया है वो आपको अपलिफ्ट दिखेगा और जिस साइड में नहीं किया है वो आपको डाउन दिखेगा। आप एक बार ट्राई करूँ ज़रूर कीजिएगा, आपको पता चलेगा कि कविता जो बोल रही थी वो सही बोल रही थी। फिलहाल मैंने ये फास्ट फॉरवर्ड नहीं किया है ताकि आप लोगों को अच्छे से पता चले। जो ब्रश मैं यूज़ कर रही हूँ वो है अनस्तासिया का ट्वेल्व नंबर का आईब्रो डिफाइनिंग ब्रश और जो प्रोडक्ट मैं यूज़ कर रही हूँ आईब्रो को डिफाइन करने के लिए वो है अनस्तासिया का deep brow pomade dark brown shade. Indians के लिए डार्क ब्राउन शेड सबसे बेस्ट होता है। आप इससे ज़्यादा लाइट शेड ना ले। अगर आप इंडिया से हो तो आप डार्क ब्राउन शेड ही सिलेक्ट करें। आप ऑनलाइन भी ले रहे हो तो ध्यान रहे कि शेड गलत सिलेक्ट ना हो। आप अगर इस फील्ड में मास्टरी करना चाहते हो, आगे बढ़ना चाहते हो, अपना नाम बनाना चाहते हो, इससे इनकम सोर्सेज आप सोच रहे हो कि आप इसी में फील्ड में, इसी फील्ड में आगे बढ़ना है और इसी फील्ड से आपको इनकम भी चाहिए, इनकम भी जनरेट करनी है और आपका नाम भी इसी फील्ड में बनाना है, तो आप हमारे पास में पूरा कोर्स कर सकते हो, ऑफलाइन हो या ऑनलाइन हो। आप देख सकते हो बहुत ही ब्यूटीफुल सा आई मेकअप हमने किया है, सॉफ्ट है, सोबर है एंड एकदम सिंपल सा आई मेकअप है। बट मैंने जो लाइनर किया है वो ज़्यादा हाईलाइट कर रहा है और ये हमने एक आइज़ पे कर लिया, अभी हम सेकंड आइज़ पे मेकअप कर रहे हैं। सो, सबसे पहले मैं कर रही हूँ आई बेस और आई बेस के लिए मैंने यूज़ किया है नार्स का सॉफ्ट मैट कंसीलर और जो शेड मैं यूज़ कर रही हूँ वो है जिंजर शेड और जो ब्लेंडर मैं यूज़ कर रही हूँ वो है गाला का मिनी ब्लेंडर। उसके बाद हम करने वाले हैं use Mishali Palma eye shadow palette का और उसमें से मैं जो शेड ले रही हूँ शेड का नेम है कैरमल और मैं ब्राउन फैमिली को सिलेक्ट कर रही हूँ। आप चाहे तो पिंक एंड पर्पल फैमिली को भी सिलेक्ट कर सकते हो, आप ग्रीन को भी कर सकते हो, ऑरेंज को भी कर सकते हो, ठीक है। फिलहाल जो ब्रश मैं यूज़ कर रही हूँ वो है पीएसी का टू वन ज़ीरो नंबर का ब्रश। ये बिग फ्लफ़ी ब्रश है। ध्यान रखें कि जितना ज़्यादा बड़ा फ्लफ़ी ब्रश आप लेते हो उतना ज़्यादा आप लोगों को सॉफ्ट ब्लेंडिंग मिलती है और जितना छोटा ब्रश आप लेते हो उतना ज़्यादा आप कलर को ज़्यादा डिपॉजिट कर सकते हो, उतना ज़्यादा हाई मतलब जो कलर है वो ज़्यादा डिपॉजिट होता है और ज़्यादा डार्क कलर दिखता है और जितना बड़ा ब्रश होता है उतना सॉफ्ट इफेक्ट जो है वो हमें हमें मिलता है, ठीक है। अगर हम नेक्स्ट ब्रश की बात करें तो नेक्स्ट ब्रश मैं यूज़ कर रही हूँ टू टू नाइन नंबर का brush from P A C pack का ये ब्रश है टू टू नाइन नंबर का, ब्लेंडिंग के लिए बहुत ही ज़बरदस्त ब्रश है ये। और आप देख सकते हो मैंने ब्राउन कलर का शेड लिया है और ब्राउन शेड जो है मैं वो एजेस पे यूज़ कर रही हूँ, एजेस पे अप्लाई कर रही हूँ और वहीं पे मैं ब्लेंड भी कर दे रही हूँ। हल्का सा जो डार्क है ऊपर वाला जो कलर है उससे थोड़ा सा डार्क है एंड आप देख सकते हो बहुत ही ब्यूटीफुल तरीके से हम लोग हमारे आई मेकअप को अभी एक वन बाय वन जो स्टेप बाय स्टेप मैं करके आपको दिखा रही हूँ। ऐसे और भी आप मेकअप देखना चाहो तो ज़रूर आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना और हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लेना, because Instagram पे हम लाइव आके मेकअप दिखाते हैं। Instagram id है Kavita Patel Makeover. उसके बाद मैं जो प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ वो है बेका का शैम्पेन पॉप हाईलाइटर, जो मेरा फेवरेट हाईलाइटर में से एक है। और आप देख सकते हो जैसे ही ये हाईलाइटर लगाया, आहा, हमारी आंखें बहुत ही ज़्यादा हाईलाइट करने लगी है और और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल हमारी आंखें अभी दिख रही है। आप अगर आप आपके आंखें अगर छोटी है, हुडेड आइज़ है, आप आपके अगर डीप सेट आइज़ है, तो आप ऐसे मेकअप ज़रूर ट्राई करें ताकि आपकी आइज़ जो है वो ज़्यादा ब्यूटीफुल लगे, आपकी आइज़ की ब्यूटी जो है वो इनहेंस हो और आपकी आइज़ जो है वो हाईलाइट हो जाए, ठीक है। अलग अलग आइज़ के हिसाब से कैसे मेकअप करना होता है वो भी हम हमारे क्लासेस में सिखाते हैं, चाहे ऑफलाइन हो चाहे ऑनलाइन हो। अगर आप सीखना चाहो तो ज़रूर सीखिएगा। उसके बाद मैं नेक्स्ट स्टेप कर रही हूँ, लोअर लैशेज जो है उसे मैं कवर कर रही हूँ। और ये मेकअप करना काफ़ी लोग भूल जाते हैं, यहाँ पे लोग टाल देते हैं हमेशा, यहाँ पे मेकअप नहीं करते, इसलिए यहाँ पे बहुत सारी फाइन लाइन्स दिखती है, बहुत सारी लाइन्स जो है वो दिखती है, फाउंडेशन यहाँ से दिखता है, पाउडर यहाँ से दिखता है, because ये जो एरिया है ये आई मेकअप के लिए होता है और आप वहाँ पे कवर नहीं करते हो। मैं जो ब्रश यूज़ कर रही हूँ वो है 309 नंबर ब्यूटीलिशियस का ब्रश और आप देख सकते हो बहुत ब्यूटीफुल तरीके से मैं नीचे जो लोअर लैशेज पे मेकअप कर रही हूँ, जितना ज़रूरी उतना मैंने कवर कर दिया है। आप भी ध्यान रखें कि ये कवर करना बहुत ज़रूरी है ताकि जो लाइंस होती है, पाउडर जो होता है जहाँ से निकलता है या फिर पैचीनेस जो दिखता है वो ना दिखे। उसके बाद अगेन मैं जो फर्स्ट ब्रश मैंने लिया था वो लेके मैं पूरा आई मेकअप जो है उसको सॉफ्ट बना रही हूँ ताकि हमारा आई मेकअप जो है वो बहुत ही सॉफ्ट लगे और बहुत ही नेचुरल इफेक्ट हमें दे हमारा जो आई मेकअप है वो। उसके बाद मैं करने वाली हूँ काजल और मैं यूज़ कर रही हूँ, मैंने आज सेलेक्ट किया है कलरफुल काजल। और सबसे अच्छी बात इस काजल की ये है कि मैंने जो काजल सेलेक्ट किया है वो अफोर्डेबल रेंज में है और बहुत ही बेस्ट क्वालिटी है। मतलब अफोर्डेबल रेंज में भी इतना बेस्ट क्वालिटी मिलना बहुत अच्छी बात होती है। और ये काजल है ब्लू हेवन का काजल और मैं जो शेड यूज़ कर रही हूँ वो है सी ग्रीन कलर। आप इजीली आप शायद कोई भी शॉप पे ये आपको मिल जाएगा, जहाँ से ब्यूटी प्रोडक्ट्स आप ले सकते हो, वहाँ से आपको इजीली अवेलेबल हो जाएगा। उसके बाद जो मैं मस्कारा यूज़ कर रही हूँ ये मेरा फेवरेट मस्कारा में से एक मस्कारा है और ये है फेरा रुशी का टू इन वन मस्कारा। आप अगर ध्यान से देखो तो आप देख सकते हो पहले मैंने ऊपर से मस्कारा जो है वो अप्लाई किया, then उसके बाद में मैं नीचे से जिगजैग जिगजैग करके मैं अपना मस्कारा जो है वो मैंने अप्लाई किया है ताकि आ, हमारा जो वॉल्यूम है लैशेज का वो ज़्यादा अच्छे से दिखे। अगर आप लैशेज कैसे अप्लाई कर रहे हैं वो भी सीखना चाहते हैं तो बहुत जल्दी हम वो भी वीडियोज़ ज़रूर बनाएंगे। उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप मैं कर रही हूँ वो है हाईलाइटिंग, और हाईलाइट करना बहुत ज़रूरी है। आजकल सबको ग्लो ज़्यादा पसंद है और अगर आप चाहते हो आपके भी फेस पे ग्लो आए और आप भी मेकअप में ग्लो दिखाना चाहते हो अपने फेस पे तो आप ये प्रोडक्ट ज़रूर ट्राई करना। ये है बेका का champagne pop highlighter, champagne pop shade का नेम है। जो ब्रश मैं यूज़ कर रही हूँ वो है ब्यूटीलिशियस का, सॉरी पी ए सी का 278 नंबर का ब्रश। ब्यूटीलिशियस का भी ब्रश आप ले सकते हो, ब्यूटीलिशियस में भी ऐसा ब्रश आता है।
आप ध्यान से देखो तो मैं नेक पे भी हाईलाइट कर रही हूँ, अदरवाइज़ हम नेक पे हाईलाइट ना करें तो हमारा फेस ज़्यादा हाईलाइट होगा और नेक जो है वो हाईलाइट नहीं करेगा, इसलिए ज़रूरी है कि नेक पे भी हमें हाईलाइट करना चाहिए जो हाईलाइटेड पॉइंट्स है वहाँ पे। और आप देख सकते हो मैंने साइड में भी थोड़ा सा हाईलाइट किया है। उसके बाद मैं कर रही हूँ लिपस्टिक और मेरे लिपस्टिक लगाने का तरीका जो है वो है थोड़ा अलग, जो है थोड़ा हटके। मैं हमेशा कोई भी एक कलर की लिपस्टिक डायरेक्टली अप्लाई नहीं करती हूँ, बहुत कम ऐसा होता है कि मैं एक ही शेड अप्लाई कर रही हूँ। अभी फ़िलहाल मैंने दो शेड लिए, वो है फेंटी ब्यूटी की अनकफ्ड एंड अनलॉक्ड शेड मैंने लिया है एंड उसमें मैंने अपना तड़का मारा है। और तड़का ये है कि मैंने अनस्तासिया का डीप ब्रो पोमेड लिया है और उसमें मिक्स कर दिया है। मिक्स करने के बाद में आप देख सकते हो कि कुछ अलग ही शेड निखर के आया है और अलग, अलग ही शेड बन के आया है और वो शेड मैं अपने लिप्स पे अभी अप्लाई कर रही हूँ। एंड जो हमारा लिपस्टिक लगाने का तरीका है, जैसे ही लिपस्टिक फिनिश हो जाएगी आप समझ ही जाओगे कि इनका लिपस्टिक लगाने का तरीका जो है वो सबसे अलग है। हमारे जितने भी स्टूडेंट्स हैं या हमारे इंस्टाग्राम की जितनी भी फैमिली है वो सब लोग हमारे लिपस्टिक लगाने के तरीके को बहुत ज़्यादा पसंद करती है। जब भी हम लाइव आते हैं उनको बहुत पसंद आता है जिस तरीके से हम लिपस्टिक का शेड क्रिएट करते हैं, जिस तरीके से हम लिपस्टिक को लिप्स को शेप देते हैं। सो, आप भी अगर ऐसा परफेक्ट मेकअप सीखना चाहते हो तो ज़रूर ज़रूर फ्री में भी आप सीख सकते हो, जैसे आप यहाँ पे भी सीख ही रहे हो। बट अगर आप इसमें और ज़्यादा डीपली नॉलेज चाहते हो, अपना करियर बनाना चाहते हो, तो हमारे हमेशा कोर्सेज होते रहते हैं, ऑफलाइन हो ऑनलाइन हो, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो ज़्यादा टाइम अपना वेस्ट ना करें, नीचे दिए गए नंबर पर कॉल कर लें। एक्चुअली नंबर मैं बता ही देती हूँ, नंबर है 9712351149। ये हमारा नंबर है, आप इस पर व्हाट्सएप भी कर सकते हो, कॉल भी कर सकते हो और डिटेल्स हमारे क्लासेस की जो है वो आप ले सकते हो, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं हमारे Instagram id की लिंक भी वहाँ पे दे दूँगी ताकि आपको डायरेक्टली वहाँ पे जाने में ईजी रहे। अदरवाइज़ आप सिर्फ Kavita Patel Makeover भी अगर सर्च करोगे तो आपको डायरेक्टली Kavita Patel Makeover मिल ही जाएगा, ओके। एंड आप देख सकते हो हमारी लिपस्टिक जो है वो बहुत ही ब्यूटीफुल तरीके से हमने अप्लाई कर ली है। और ये लिपस्टिक जो है ये बड़ी प्यारी लिपस्टिक है, लॉन्ग लास्टिंग है, बहुत टाइम तक स्टे करती है। अब स्टे की बात आ ही चुकी है तो हमारे मेकअप को जो लॉन्ग लास्टिंग बनाता है, ज़्यादा टाइम तक स्टे करने में हेल्प करता है, वो होता है हमारा फिक्सिंग स्प्रे। और जो फिक्सर मैं यूज़ कर रही हूँ वो है फॉरएवर 52 का फिक्सर, जो हमारे मेकअप को फिक्स करने में हेल्प करता है। एंड जब भी आप फिक्सर यूज़ करो ध्यान रहे कि अच्छे से जो फिक्सर है उसको ड्राई कर लो, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप जो हमारा है, मैं आपको जस्ट दिखाना चाहती हूँ कि जो स्ट्रेटनिंग स्ट्रेटनर होता है उसके हेल्प से आप कर्ल्स कैसे कर सकते हो। मैंने आधे कर्ल्स तो पूरे कर्ल्स कर ही लिए हैं, बट आपको दिखाने के लिए मैं आई हूँ। आप देख सकते हो कि मैंने किस तरीके से स्ट्रेटनर में अपने हेयर का जो पार्ट है एक वो लिया और धीरे धीरे करके मैं नीचे की ओर अपने हेयर्स को ऐसे लेके आ रही हूँ। और आप ये देख सकते हो बहुत ही ब्यूटीफुल से curls, wow, thank you so much कि मैंने ये अपने आप को सिखा दिया है और ये मैंने सीख लिया है। बहुत ईजीली मैं अभी ये कर सकती हूँ। आप सब भी ये ट्राई ज़रूर करना, बहुत ईजी होता है ऐसे कर्ल्स करना। जो मशीन मैंने यूज़ किया है वो है आइकॉनिक का मशीन।
और 190 पे मैंने टेम्परेचर रखा था, जो आइडियल टेम्परेचर होता है। और उससे पहले मैंने जो हीट प्रोटेक्टर यूज़ किया था वो है बेरीना का heat protector. Heat protector use करना ज़रूरी है। एंड गाइस ज़रूर बताइए कमेंट करके कि आपको ये जो लुक है ये कैसा लगा। आप जितना ज़्यादा अप्रिशिएट करोगे उतना ज़्यादा हम कुछ ना कुछ नया लेके आएंगे। आप देख सकते हो ब्यूटीफुल सा आई मेकअप विथ ब्यूटीफुल सी हेयर स्टाइल। आप ऐसे और भी मेकअप देखना चाहते हो और मेकअप से रिलेटेड और भी कुछ नया नया सीखना चाहते हो, चाहे थ्योरी हो चाहे प्रैक्टिकली हो, तो आप हमारे पास आके सीख सकते हो। Thank you so much guys.